नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया सी एक ट्रिक बताने वाली हूँ कमबल को लेकर जैसे कि सर्थियों में सभी के घरों में बहुत ही मोटे मोटे से कमबल होते हैं जिनको रोज धुल पाना बहुत ही मुश्किल होता है और गंदे तो बहुत जादा हो जा कमबल भी साफ सुत्रा रहे हैं तो दीखे दोस्तों हमने लिया है यहां पर एक कटोरी में ब्रेकिंग सोडा उसके बाद में इसमें ट्रेल कंपोडर कोई भी आप जो भी यूज करते हैं डाल दीजिए चलने ले ले लीजिए इसके बाद इसमें मेरे पास यह जो पुराना वाला था कमबल इसको साफ करना जरूरी है तो इसको में साफ कर ले रही हूं क्योंकि वह नया था जो मैं पहले दिखाये थी उसमें कोई भी धौल मिती नहीं है तो हम अभी अपना पुराना वाला ही ब्लैंकित साब करके दिखाएंगे तो दिखिए इस तरह से पूरे छलने को लेकर इस तरह के पूरे में जाड़ देना है जो हमने ब्रेकिंग सोड़ा लिया है इसके जाड़ने के बाद में चार से पांच मिनट आप छोड़ दीजिए इसे ही और उसके बाद में हमें लेना है कुकर का धकन को लेकर हमने सफेद कपड़ा ले लिया है कपड़े को हमने पाने में बिगा कर अच्छे से जोड़ दिया है इसके बाद में हम इसको इस तरीके से कबर कर देंगे तो अभी हम तो पूरा ब्लैंड किट आप इस तरीके से करके पूरा साफ कर देजिए साफ करने में भी बहुत ही आसानी होती है क्योंकि इसमें हैंडल बना है इसले कोई दिक करने होती है कि अब जो भी धूल मित्ती गंदगी है वह साफ हो जाएगी इसके बाद में आए हम दिखाते हैं आपको यह कपड़ा खुलने के बाद में देख सकते हैं कि इतना गंदा गंदा से कपड़ा हो गया है यह तो आप इस तरीके से अपने ब्लैंड किट को साफ कर सकते हैं बिना धूले इसके बाद दोस्तों हम लेकर आये है अपने इंडेक्शन को लेकर जैसे कि सभी के घरों में इंडेक्शन होते हैं और बहुरत सारी यह किसी को नहीं पता होगा कि इंडेक्शन को जब हम अपना यूज करने के बाद में छोड़ देते हैं तो तुरंगीस का बटन आफ कर देते हैं देखिए ये इंडेक्शन तो आफ है ही लेकिन इसमें अभी भी इसमें फैन जल रहा है फैन जब तक बंद नहों तब तक आप जो है इस इंडेक्शन को मत बंद करिए इस तरीके की आपके पास ब्लांग्टिट की कबार आती है इस तरीके से हो गए तो यह पन्री ही फट जाती है किसे पर रखने सी है तो इसको तरीके से अच्छे से कबर कर दिया है जिसे के हमारा जो ब्लाम की थे यह खराब ना हो कि अभी अच्छा भी इसमें अच्छे से चैन लगे होते हैं तो इसको आपके पास रखने के लिए यह भी और की आपके सब्सक्राइब रखने के लिए तो आप इसको अच्छा स्प्राइब कर दो खने इंडर के दिया तो इसको आपने जोड़ सकते हैं आपको दूनों किनारे थे यह भी फट गई थे नहीं बलुढ़ की हमें इसको नहीं रखा था अंदर के सिला हुआ है तो चिप गढ़ाए। तरह सो करते हैं। उपर नीचे तक भीवड़ीन तक बाद नाया है। इसे इक पन्न आपकर टाइप पन्नी तो मैंने इस पन्नी को लगा दिया। इसके बाद में देखें। कि यहां पर जो पनी लगे हुई एंदर से थोड़ थोड़ दिख रहे हैं दिहान करने पर दिखेगी फिर भी मारा कंबल दो अच्छी तरहेगा और हमने जहां पर यह इसके पनी पटे वहां वहां मैंने इसको जो मेरे पास ही वाला था टेप पानी कलर का इसको मैंने लगाया अंदर से लगाया है एक और बार से लगा दिया तो दिख सकते हैं पुरा अच्छी से दिख रहे हैं और दोस्तों मैं क्या है कि मैं पहले सोची कि शाइद ना बन पाई इसलिए मैं वीडियो नहीं बनाई थे जब यह बनकर तयाब हुआ है मैं अगर वीडियो बना लेती त अगर आपको पास समय करना ना मसीन में भी लाइकर की सही कर सकते हैं मैं इस तरीके से जोड़कर रख लेती हूं तकि आंके भी पूरा इतना अच्छा साहय और इसको अम फेक देंगे ऐसे तो नहीं अच्छा लगते हैं इसलिए मैं जोए जोड़कर ही रखते हो